फतेहाबाद विधायक जितेंद्रवर्मा ने ग्रामिडों को दी सरकार योजनाओं के बारे में जानकारी पशुपालन के विभाग ने सिविर लगा कर ग्रामिडों को किया दवाओं का वित्रण परशुपालन विभाग के अधिकारियों ने सिविर लगा कर दी जानकारी तहसिल फत्याबाद गाउन नगला गडरिया में लगाया सिविर यह कैम्प का आयोजन किया गया है हमारे पश्चिक साधीकारी फत्याबाद के सोजने से इसमें मुख्य काम जो सरकार की तरफ से इस बार सुलवाद की गई है पीका लगने से पहले पस्वो को उसके पेट के गीड़े की दवा दिया जाना इसमें मुख्य है और बरसाद का मोसम आने वाला है मानसून सीजन जैसे शुरू होता है तो जल भराव होता है जल गोटू की बिमारी आती है तीका करण बरसाद से पहले-पहले किया जाना है प्रस्तावित है अगले अपते से तीका करण सुरू किया जाएगा और घर-घर जो टीम हमारी होगी पस्तालने वाकिए वो घर घर जा करके निशुल ठीका करण करेगी वीमारी से बचाओ के लिए वीमारी से बचाओ का एक उपाई एक मातर उपाई ठीका करण ही है इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है सरकार की प्रात्म के योजना है चाहिए वो टीका करण से संब्धत हो या बांजपन से संब्धत हो या और जो बिचैले तमाम पीटानू जो रोग बना देते हैं उनके लिए हमारे जो डाक्टरों की टीम है उन्होंने या केम्प लगाया फ्री दवाई बितर करने का काम भी ह हमारे पूरे डाक्टर्स लोग या लगे हुए हैं वो कर रहा हैं आप देख रहे हैं सक्छन न्यूज इंडिया सबसे पहले सबसे तेज